Hello everyone, I am Ritika. हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट किया था overview of PGR, that is plant growth regulators. PGRs के हमने मेनली सिक्स हार्मोन्स यहाँ पे स्टडी किए थे लास्ट स्लाइड में, that is auxin, cytokinin, gibberellin, abscisic acid, ethylene and brassinosteroids. आज हम उसे डिटेल्स में स्टार्ट कर रहे हैं। अब फर्स्ट हमने Auxin किया था, आज हम Auxin को डिटेल में स्टार्ट कर रहे हैं स्टडी करना। फर्स्ट Auxin. Auxin क्या है? एक PGR है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। उसके फंक्शंस क्या है, उसकी discovery कैसे है, आज हम वो स्टार्ट कर रहे हैं। First parts of a plant. Auxin के फंक्शंस और Auxin की discovery को बताने से पहले आपको एक प्लांट के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं ये पता होने चाहिए। प्लांट्स के पार्ट कौन-कौन से हैं? First flower, second leaf, next fruit, stem, root. Soil surface है, सॉइल सरफेस से लोअर साइड पे क्या हो जाएगा, सॉइल सरफेस से नीचे की साइड पे रूट्स प्रेजेंट है। रूट क्या है, वो सॉइल में से वाटर की एब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करते हैं। यहाँ पे फंक्शन लिखा भी हुआ है, absorbs water and minerals from the soil. Next stem. Stem क्या करते हैं, help supports the plant, plant को सपोर्ट करने में हेल्प करती है। रूट जो भी वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, वाटर को एब्जॉर्ब करने के बाद क्या हो जाएगा, वो वाटर आगे क्या जाएगा, स्टेम पोर्शन में आगे ट्रांसफर होगा। स्टेम आगे क्या कर देगी, इसी वाटर को आगे ट्रांसफर करेगी, लीव्स के अंदर आगे ट्रांसफर करने में हेल्प करेगी। ये आगे जैसे जैसे ट्रांसफर होएगा, ये आगे लीव्स में ट्रांसफर होता रहेगा। लीफ परफॉर्म्स फोटोसिंथेसिस। लीफ का फंक्शन क्या है, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करना, फूड की फॉर्मेशन करने के लिए। नेक्स्ट, लीफ के साथ अब प्लांट पे क्या प्रेजेंट है, फ्लावर्स प्रेजेंट है। Help in the reproduction. Flower help करते हैं रिप्रोडक्शन में। रिप्रोडक्शन से आगे क्या होगा, न्यू ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन होने के लिए, आगे जनरेशन को बढ़ाने के लिए फ्लावर हेल्प करते हैं। फ्लावर की फॉर्मेशन के बाद क्या हो जाएगा, fruit formation. Fruit protects the seeds. Fruit formation होगी, फ्रूट के अंदर क्या होता है, सीड्स की फॉर्मेशन हो जाती है। इसके अंदर की साइड पे क्या प्रेजेंट होंगे, सीड्स प्रेजेंट है। वो सीड्स आगे क्या करते हैं, नेक्स्ट जनरेशन बनाने में हेल्प करते हैं। एक फ्लावर का अगर हम ये पोर्शन बोलेंगे, ये इसका एपिकल पोर्शन है, टिप पोर्शन, ये एपिकल है, टॉप का पोर्शन है। आगे हम बार बार एपिकल टर्म को यूज करेंगे, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बताया कि apical means tip. That is, अब यहाँ पे क्या है, दो सिस्टम की फॉर्मेशन होगी। फर्स्ट क्या है, रूट सिस्टम। रूट के पार्ट प्रेजेंट है सॉइल से नीचे, उसे रूट सिस्टम बोलेंगे। सॉइल से अपर पार्ट है, अपर पार्ट को हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, शूट सिस्टम।
आपको ये बेसिक पता चल गया। नेक्स्ट, क्लासिफिकेशन ऑफ PGRs। अब हमने Auxin के लिए जैसे बताया, Auxin में हम पूरा स्टडी करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Auxin की फॉर्मेशन कैसे हो रही है। Classification of PGRs on the basis of biosynthetic precursor. Precursor means formation जहाँ से स्टार्ट होती है। PGRs के बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर्स क्या हैं, उनके बेसिस पे हमने इन्हें आगे क्लासीफाई किया है। Biosynthetic precursors, first amino acid, amino acids present है उनमें फर्स्ट है ट्रिप्टोफैन, सेकंड मेथियोनिन। ट्रिप्टोफैन से आगे फॉर्मेशन होती है Auxin की। बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर Auxin का क्या हुआ, ट्रिप्टोफैन। इथाइलिन, इथाइलिन का बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर कौन हुआ, मेथियोनिन। मेथियोनिन क्या है, एक अमाइनो एसिड है। नेक्स्ट लिपिड्स, लिपिड्स में क्या है, अब इसके आगे प्रिकर्सर क्या है, फॉर्मेशन करने के लिए लिपिड्स हेल्प करते हैं अल्फा लिनोलिनिक एसिड, ये हेल्प करता है जैस्मोनिक एसिड की फॉर्मेशन के लिए। Isoprenoid pathway, isoprenoid pathway help करता है, ये बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर है gibberellins, cytokinins, abscisic acid, brassinosteroids and strigolactones का। यहाँ पे बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर कौन हेल्प कर रहा है, आईपीपी, 5 कार्बन कंपाउंड है ये, आइसोपेंटेनाइल डाइफॉस्फेट, फुल फॉर्म है आईपीपी की। Precursor for salicylic acid is unknown. हमने यहाँ पे क्या है सभी के बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर बताए हैं, पर हमें सैलिसिलिक एसिड का बायोसिंथेटिक प्रिकर्सर है उसके बारे में अभी तक नोन नहीं है, कौन है ये हमें पता नहीं है। Next, before naming of all the hormones, सभी हार्मोन्स को हम नेम देने से पहले the scientist name these all hormones, जितने भी ये अभी हमने हार्मोन, हार्मोन्स के बारे में बात करी है, Auxin, cytokinin, gibberellin, abscisic acid, ethylene, brassinosteroids, इन सबको नेम देने से पहले जनरल क्या टर्म दी गई थी, ग्रोथ प्रमोटिंग सब्सटेंस। ये सारे क्या होते हैं, growth promoting substance, that is promote करवाते हैं, मतलब बढ़ाने में हेल्प करते हैं, ग्रोथ को बढ़ने में हेल्प करते हैं प्लांट की ग्रोथ के लिए। नेक्स्ट Auxin, Auxin की history और discovery क्या है? Auxins were first discovered as growth promoting substance in the coleoptile of oat seedling. Oat seedling के अंदर क्या है, Auxins के अंदर हमें सबसे पहले discovery हुई थी, वो कहाँ पे मिला था, प्रमोटिंग सब्सटेंस है, ये क्या करता है, ग्रोथ को हेल्प करता है इन द Coleoptile, Coleoptile में ऑफ ओट सीडलिंग। ओट को हम क्या बोलते हैं, साइंटिफिक नेम क्या है उसका, Avena sativa. Next discovered by the F Went. Auxin की discovery के लिए क्या माना जाता है कि एफ वेंट ने Auxin की discovery बताई थी।
नेक्स्ट, अब हमने यहाँ पे ये तो किया था कि Coleoptile होता है, पर Coleoptile है क्या? Coleoptile first point, protective organ in young monocot leaves. Protective organ है बचा के रखने के लिए, प्रोटेक्शन का मतलब बचाने से होता है, एक प्रोटेक्टिव ऑर्गन है मतलब बचा के रखता है, हेल्प करता है इन यंग मोनोकोट लीव। ये फर्स्ट यहाँ पे सीड है, सीड से क्या करेगा, फर्स्ट पार्ट में जो लीफ निकलेगा उस लीफ की प्रोटेक्शन करने में हेल्प करता है, वो क्या है, Coleoptile ही हेल्प करता है। Second, coleoptile tip is highly sensitive to light. Light से क्या होता है, सबसे ज़्यादा सेंसिटिव है, मतलब लाइट को जल्दी से पता लगा लेता है। And therefore shows bending towards the source of light. और क्या करता है, Coleoptile बेंड कर जाता है लाइट की साइड पे, टुवर्ड्स मीन्स उसी साइड पे। यहाँ पे हमने अब डायग्राम बता रखा है, लोअर साइड पे क्या है, रूट फॉर्मेशन होगी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, फर्स्ट लीफ निकलेगी, प्राइमरी लीफ। प्राइमरी लीफ को बाहर से कवर करके रखने के लिए हेल्प कौन करता है, Coleoptile हेल्प करता है। Next, the part of coleoptile which is sensitive to light, वो पार्ट Coleoptile का जो सेंसिटिव होता है लाइट से, उसे हम क्या बोलते हैं, इलोंगेशन जोन। इलोंगेशन जोन बोलेंगे उसे। That is always located few millimetres below the tip. जो अपर पोर्शन होता है, अपर पोर्शन से क्या होता है, थोड़ा सा नीचे की साइड पे हमेशा फ्यू मिलीमीटर्स, कुछ मिलीमीटर्स नीचे प्रेजेंट होता है जोन, उसे हम एरिया को बोलते हैं इलोंगेशन जोन। यहाँ पे हमने Coleoptile के जनरल बता दिया। Next, coleoptile bend towards the light. Coleoptile होता है वो हमेशा क्या करता है, लाइट की तरफ बेंड करता है, टुवर्ड्स मीन्स उसी साइड पे बेंड करेगा, टुवर्ड्स the light. यहाँ पे डायग्राम से शो कर रखा है, ये है इलोंगेशन जोन। इलोंगेशन जोन से क्या हो जाएगा, थोड़ा सा अपर साइड पे यहाँ पे I A that is auxin present है। ये Auxin क्या करेगा, यहाँ से लाइट है, लाइट से जैसे ही कॉन्टेक्ट में आएगा, कॉन्टेक्ट में आते ही प्लांट का पार्ट क्या कर देगा, अब लाइट की तरफ बेंड कर गया। यहाँ से इतनी बेंडिंग दिखा दी हमने कि ये पोर्शन क्या लाइट की साइड पे बेंड कर गया। Next, at the tip, tip के ऊपर Auxin is produced. यहाँ पे क्या है, Auxin की प्रोडक्शन हो रही है। That is then it is laterally transported. Lateral transport का मीन्स है अपोजिट साइड में, सनलाइट से अपोजिट साइड में क्या हो जाएगा, मूवमेंट होने स्टार्ट हो जाती है Auxin की, to the elongation zone of non illuminated side. Non illuminated side means जो साइड अभी तक क्या है, सनलाइट के कांटेक्ट में नहीं है, उस साइड को हम बोल देते हैं नॉन इल्यूमिनेटेड साइड। यहाँ पे लिखा है at the tip I A is produced. Tip portion पे, यहाँ पे अपर पोर्शन पे क्या है, Auxin आई ए ए की प्रोडक्शन होती है, बनता है यहाँ पे। And then it is laterally transported, और इसकी ट्रांसपोर्टेशन कहाँ होती है, लेटरल साइड पे ट्रांसपोर्टेशन होगी to the elongation zone of, elongation zone तक इसकी ट्रांसपोर्ट होगी of non illuminated side. Non illuminated means जहाँ पे सनलाइट अभी तक कॉन्टेक्ट में नहीं आई है जिस एरिया में। यहाँ पे आगे हमने दो फंक्शंस और बता रखे हैं।
Auxin की प्रोडक्शन है वो ज़्यादा हो जाती है। इस साइन का मतलब क्या है, इंक्रीज होना। आई ए प्रोडक्शन इंक्रीज होगी, rate of cell division, rate of cell elongation. यहाँ पे क्या होगी, सेल की डिवीजन भी ज़्यादा होगी और सेल्स की इलोंगेशन भी ज़्यादा होगी। Bending towards source of light, जब ये बेंड करेगा लाइट की साइड पे ये बेंड करना स्टार्ट कर देगा। Next, early experiments of auxin research. Auxin की रिसर्च के लिए क्या हुआ था, पहले एक्सपेरिमेंट्स किए गए। एक्सपेरिमेंट से ही हमें पता चला कि Auxin कहाँ पे प्रेजेंट है। उसके लिए एक्सपेरिमेंट्स क्या क्या हुए, फर्स्ट डार्विन साइंटिस्ट ने किया Darwin experiment, second F Went experiment, third Boyson and Jenson's experiment. अब हम इन एक्सपेरिमेंट्स को आगे डिटेल में स्टडी करेंगे। First Darwin experiment. Darwin experiment में क्या किया साइंटिस्ट डार्विन ने, फर्स्ट क्या लिया, एक प्लांट पार्ट का, प्लांट का पार्ट लिया, यहाँ पे प्लांट पार्ट लिया, यहाँ पे क्या किया, उसके बाद इसे सनलाइट के कांटेक्ट में लाए। सनलाइट कांटेक्ट में आते ही इस पार्ट ने क्या किया, यहाँ पे Auxin यहाँ पे क्या है, एक मॉलिक्यूल प्रेजेंट था, ये पता लगा रहे थे कि क्या प्रेजेंट है। सनलाइट के कांटेक्ट में आते ही इसने क्या किया, कर्वेचर स्टार्ट कर दिया। कर्वेचर मीन्स बेंडिंग, लाइट की साइड पे बेंडिंग स्टार्ट कर दी। तो हमें यहाँ से क्या था, एक चीज ये पता चल गया कि टिप पे कुछ तो ऐसा है जो आगे क्या करता है, सनलाइट की तरफ बेंड करने के लिए हेल्प करता है। सेकंड सेकंड पार्ट में क्या किया, उसकी टिप रिमूव कर दी। अब हमने इतने पार्ट की यहाँ से क्या था, टिप को रिमूव कर दिया। टिप रिमूव्ड, उसी को हम क्या बोलते हैं, स्टंप बोलते हैं, that is decapitation, मतलब कैप को हटा देना। उस डी मीन्स हटाना, रिमूव करना, डीकैपिटेशन कैप को आपने रिमूव कर दिया, अपर पार्ट को रिमूव कर दिया। फिर हमने उसे सनलाइट के कॉन्टेक्ट में लाए, तो आगे क्या निकला, उसकी वजह से कंक्लूजन क्या लिखना ग्रोथ के लिए, यहाँ पे कोई कर्वेचर ही नहीं मिला, कोई बेंडिंग ही नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पे टिप पे कुछ प्रेजेंट ही नहीं था तो बेंडिंग ही नहीं मिली हमें। नेक्स्ट क्या किया फिर, उसके बाद हमने इसी टिप के ऊपर क्या कर दिया, ओपेक कर दिया इसे, नॉन ट्रांसपेरेंट कैप लगा दिया हमने इस पर। नॉन ट्रांसपेरेंट कैप से क्या हो गया, अब ये सनलाइट के कॉन्टेक्ट, सनलाइट से कॉन्टेक्ट में तो लाए, पर सनलाइट का कोई इफेक्ट ही नहीं शो हो पाया इस पर। तो यहाँ पे क्या गया, नो कर्वेचर, कोई बेंडिंग ही नहीं मिली हमें, कोई कर्वेचर ही नहीं मिला। तो यहाँ से हमें कंक्लूजन क्या निकला, conclusion of Darwin's experiment, growth promoting substance is produced at the tip. हमें इस एक्सपेरिमेंट से क्या पता चला कि जो भी ग्रोथ को प्रमोट करने का सब्सटेंस है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, हमेशा टिप पे प्रेजेंट है। यहाँ पे टिप पे प्रेजेंट था तो कर्वेचर दिखा हमें, सेकंड पे टिप पे कुछ भी नहीं था, हमें कर्वेचर ही नहीं मिला। थर्ड पे हमने टिप को क्या कर दिया, अब यहाँ पे नॉन ट्रांसपेरेंट कर दिया, तब हमें कर्वेचर ही नहीं मिला। तो यहाँ से एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव हो गया कि ग्रोथ प्रमोटिंग सब्सटेंस है वो हमेशा प्रोड्यूस करता है टिप पे। Next experiment F Went experiment. F Went experiment में क्या था, साइंटिस्ट एफ वेंट ने क्या किया, यहाँ पे जो टिप का पोर्शन था, टिप पोर्शन की कटिंग कर ली, कट करने के बाद लाइट एक्सपोज्ड Coleoptile टिप ली, लाइट एक्सपोज्ड Coleoptile टिप्स थी, इन्होंने क्या किया, इसको जिलेटिन ब्लॉक में यहाँ पे मिक्स कर दिया। वाटर परमिएबल था, यहाँ पे इसे रख दिया, प्लेस करवा दिया। फिर इस टिप्स को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। कुछ टाइम के बाद टिप्स को रिमूव करने के बाद अब क्या हुआ, जिलेटिन क्या कट इनटू ब्लॉक्स। अब जो जिलेटिन की शीट थी इसे हमने क्या कर दिया, ब्लॉक्स में इसकी कटिंग कर दी। ब्लॉक्स में कटिंग करने के बाद नेक्स्ट हमने अब क्या किया, इसके बाद जो ब्लॉक्स की कटिंग की थी, कटिंग करने के बाद इसे हमने लिया Coleoptile स्टंप पे लगा दिया। कि यहाँ पे Coleoptile था, Coleoptile के टिप पे हमने इसी चीज पे लगा दिया। लगाने के बाद हमें क्या पता चला, bending occurs even in dark place. चाहे आपने उसे डार्क प्लेस में रख दिया फिर भी बेंडिंग हो रही थी। तो बेंडिंग होने की वजह से क्या पता चल गया कि यहाँ पे प्रोसेस है वो डिफ्यूजन में चल रही है। डिफ्यूजन में होने की वजह से ये होता है कि डिफ्यूजन में होता है एक कोई भी सॉल्यूट है वो आगे ट्रांसफर होता रहता है एक कंसंट्रेशन से दूसरे कंसंट्रेशन पे। यहाँ पे रिजल्ट क्या हुआ, conclusion of F Went experiment. F one experiment से हमें कंक्लूजन क्या मिला, this experiment showed that growth promoting substance is a diffusible substance. कि जो भी सब्सटेंस हमें हेल्प करता है वो डिफ्यूजन के प्रोसेस के थ्रू क्या होता है, आगे ट्रांसफर कर जाता है। Next experiment Boyson and Jenson's experiment. यहाँ पे क्या था, फर्स्ट हमने प्लांट पार्ट लिया। प्लांट पार्ट लेने के बाद यहाँ पे क्या किया, मीका की शीट यूज करी हमने। मीका शीट थी non permeable sheet on the dark side. हमने पीछे की साइड पे क्या कर दी, मीका शीट यूज की, और जो नॉन परमिएबल थी, परमिएबल मीन्स ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प नहीं करती, नॉन मीन्स not help नहीं करेगी, उसे हमने डार्क साइड पे यहाँ पे प्लेस करवा दिया। उसके बाद यहाँ से क्या किया, सनलाइट के कॉन्टेक्ट में लाए। सनलाइट के कॉन्टेक्ट में तो लाए, बट क्या हुआ, यहाँ पे बेंडिंग ही हमें शो नहीं हुई। बेंडिंग क्यों शो नहीं हुई, क्योंकि मीका शीट ने जगह ले ली थी, ये प्लेस ले लिया। यहाँ पे जो भी सब्सटेंस है उसने लेटरल मूवमेंट करनी थी ना, इस साइड पे मूवमेंट करनी थी, पर यहाँ पे तो ऑलरेडी मीका शीट थी। तो मीका शीट होने की वजह से हमें बेंडिंग ही नहीं मिली। सेकंड क्या किया, मीका शीट को प्लेस करवा दिया यहाँ पर फ्रंट साइड पे प्लेस करवाने के बाद इसको क्या किया, सनलाइट के कॉन्टेक्ट में लेके आए। सनलाइट के कॉन्टेक्ट में लाने से अब क्या किया, यहाँ पे जो प्रेजेंट था सब्सटेंस वो आगे क्या गए, यहाँ पे बेंडिंग स्टार्ट कर दी उसने, और यहाँ पे मूवमेंट स्टार्ट कर दी। मूवमेंट स्टार्ट करते ही हमें क्या पता चल गया, यहाँ से कर्वेचर, यहाँ पे बेंडिंग, इस तरीके से हमें बेंडिंग मिल गई, सनलाइट की साइड पे बेंडिंग मिल गई। तो बेंडिंग पता चलते ही यहाँ पे क्या रिजल्ट निकल गया, कंक्लूजन क्या निकला बेंसन के लिए, it proves lateral movement. इसने हमें क्या प्रूव कर दिया, लेटरल मूवमेंट होती है यहाँ पे, लेटरल मूवमेंट के बारे में बता दिया। लेटरल मूवमेंट क्या होती है, बैक साइड मूवमेंट। अब हम यहाँ से करेंगे तो लेटरल मूवमेंट के लिए अगर आप करोगे तो यहाँ पे हमने सनलाइट से लिया कॉन्टैक्ट में, सनलाइट से लेने ही यहाँ पे जो मूवमेंट हो रही है ये लेटरल मूवमेंट होती है। Second, I A A produced, I A A means auxin.
Auxin produced at the tip, auxin होता है वो प्रोड्यूस होता है, बनता टिप पे है, इज लेटरली ट्रांसपोर्टेड। जो यहाँ पे बना है ये क्या है, लेटरल ट्रांसपोर्टेशन, और ये बैक साइड पे इसकी ट्रांसपोर्टेशन है टुवर्ड्स इलोंगेशन जोन। यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि इलोंगेशन जोन होता है कुछ मिलीमीटर्स नीचे तक, ये इलोंगेशन जोन तक आगे ट्रांसपोर्ट हो जाता है of non illuminated side. Non illuminated side मतलब जो सनलाइट के कॉन्टेक्ट में नहीं आई, ये साइड क्या है यहाँ पे नॉन इल्यूमिनेटेड साइड है, तो यहाँ पे आगे क्या है, यहाँ पे ट्रांसफर होना स्टार्ट हो गया। इस एक्सपेरिमेंट से हमें ये चीज़ पता चल गई। Thank you. आप मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, नेक्स्ट वीडियो आए ताकि आपको पता चल जाए उसके बारे में भी। Thank you.